Hello friend, welcome to my channel. New pattern में sleeves design बनाने के लिए हमने 14 इंच लंबा आस्तीन का कपड़ा लिया है, जिसकी चौड़ाई एक साइड से साढ़े छः इंच है। हम कपड़े को बीच में से दो भागों में ऐसे कट कर लेंगे। अब हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे, जिसकी चौड़ाई एक इंच दो पॉइंट है। कपड़े को फोल्ड करके हम यहाँ पर लगाएँगे और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए, सीधी सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे। फिर यहाँ से हम कपड़े को अंदर की तरफ़ फोल्ड करेंगे और ऊपर की साइड से सीधी सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद बिल्कुल इसी तरीके से जो हमारा आस्तीन का दूसरा टुकड़ा है, उसमें भी हमें ऐसी पतली पाइपिंग बना लेनी है। अब हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े के ऊपर हम आस्तीन के कपड़े को ऐसे लगाकर सीधी सिलाई चलाएँगे। अब ये देखिए, यहाँ से कपड़े को ऐसे घुमाकर आस्तीन के दूसरे टुकड़े को हम यहाँ पर ज्वाइंट कर लेंगे। इस तरीके से आप अपने डिज़ाइन में मार्केट वाला पाइपिंग इजीली तैयार कर सकती हैं। यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। ये हमारा आस्तीन का ऊपर की साइड का हिस्सा है। अब हम इसमें डिज़ाइन बनाएँगे। तो डिज़ाइन बनाने के लिए हमें एक लंबा सा कपड़ा लेना है। इस कपड़े की चौड़ाई हमने पाँच इंच ली है। ये देखिए, बीच में से कपड़े को फोल्ड करके किनारे की साइड में सीधी सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते हुए ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हमें कपड़े में ऐसे चुनट बनाना है। मीडियम साइज़ में हम ऐसे चुनट बनाएँगे, ना ज़्यादा छोटा, ना ज़्यादा बड़ा। तो ये देखिए, चुनट बनाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। चुनट को हमें आस्तीन के कपड़े में ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए, हम चुनट को यहाँ पर ऐसे लगाएँगे और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से डायरेक्ट आपको चुनट को ऐसे लगाकर सिलाई कर लेनी है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और एक्स्ट्रा चुनट के कपड़े को भी। चुनट और आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट करने के बाद अब हमें डिज़ाइन को तैयार करने के लिए एक लंबा सा कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई हमने चौदह इंच ली है। ये देखिए, लंबाई चौदह इंच है और इसकी चौड़ाई दो इंच आठ पॉइंट है। कपड़े के पीछे हमने बकरम को चिपकाया है। बीच में से कपड़े को फोल्ड करके कपड़े के बीच में एक बराबर में लाइन अप करेंगे। फिर इस लाइन के दोनों साइड में थोड़ी थोड़ी दूरी पे ऐसे लाइन अप कर लेना है। एक इंच दो पॉइंट की लंबाई नापकर ऐसे टिक लगाएँगे। फिर ये देखिए, इस टिक के बाद हमें ढाई इंच की लंबाई पे ऐसे टिक लगानी है।
अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो ध्यान रहे फ्रेंड, जो हमारा बीच वाला लाइन है वो कट नहीं होना चाहिए और दोनों साइड से हम कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। ये देखिए, दोनों साइड से कट कर लेना है आपको कपड़े को। अब हम इसे फोल्ड करके ऐसे डिज़ाइन बनाएंगे। ये बहुत ही इजी तरीका है इस डिज़ाइन को तैयार करने का। बिल्कुल इसी तरीके से एक के बाद एक सारे कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हम बर्फ़ी कटिंग का शेप दे देंगे डिज़ाइन को। तो ये देखिए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब जो हमारा आस्तीन का कपड़ा है वो लेंगे। आस्तीन के कपड़े में हम इस डिज़ाइन को सीधा करके ऐसे लगाएंगे। इसे अच्छे से परफेक्ट शेप में बैठाते हुए हम इसके ऊपर यहाँ से सिलाई चला लेंगे। ये देखिए, डिज़ाइन के किनारे की साइड में ऐसे सिलाई चला लेनी है। ध्यान रहे, डिज़ाइन के दोनों साइड में आपको सिलाई चलानी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। यहाँ से हम एक्स्ट्रा डिज़ाइन को कट कर लेंगे। अब हमें शर्ट का बटन लेना है। शर्ट के बटन को हम कपड़े में ऐसे फोल्ड करेंगे और धागे की मदद से कपड़े को लॉक कर देंगे। यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे और सुई धागा की मदद से पाइपिंग वाले डिज़ाइन में और यहाँ नीचे की डिज़ाइन में ऐसे बटन लगा देना है। ये देखिए, हमने सारे डिज़ाइन में बटन लगा ली है, जिससे हमारा ये डिज़ाइन कंप्लीट हुआ। इसी के साथ हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.